Hey guys, welcome to Study In Brief. So इस वीडियो से हम एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं ई कॉमर्स। सो इस वीडियो के अंदर हम ई कॉमर्स को डिटेल में पढ़ेंगे। ई कॉमर्स की बेसिकली फुल फॉर्म आपको पहले पता होनी चाहिए, जो कि होती है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। अब जैसे नाम से ही क्लियर हो रहा है, इसमें एक वर्ड है इलेक्ट्रॉनिक। इलेक्ट्रॉनिक का मतलब क्या होता है? डिजिटली कोई भी काम का होना। सो, जो ई कॉमर्स है वो भी एक ऐसा ही प्रोसीजर होता है जिसमें आप कोई भी गुड्स या सर्विसेज को बाय करते हो या फिर सेल करते हो, but digitally, that is online. अगर आप कोई भी चीज़ को ख़रीद रहे हो, कोई भी सर्विसेज को रेंडर कर रहे हो, या फिर अगर आप कोई भी अपने प्रोडक्ट सेल कर रहे हो ऑनलाइन, तो उसको हम क्या कहेंगे? ई कॉमर्स कहेंगे, ठीक है। ई कॉमर्स के अंदर हम क्या करते हैं? इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि वेबसाइट्स का यूज़ करते हैं, मोबाइल ऐप्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि अमेज़ॉन हो गया, मिंत्रा हो गई, तो ये सारी क्या है? मोबाइल ऐप्स हैं, ठीक है। एंड हम ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस का यूज़ करते हैं जहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अपनी बिजनेस ट्रांजैक्शंस को कंडक्ट कर सकते हैं। जहाँ बिजनेस ट्रांजैक्शंस में क्या आएगा? सेल करना या फिर बाय करना। तो जब भी आप ऐसी कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म का यूज़ कर रहे हो जहाँ पे आप ऑनलाइन अपने गुड्स या सर्विसेज को बाय या सेल कर रहे हो, तो वो ई कॉमर्स के अंदर आएगा। नाउ अब हम पढ़ते हैं नेचर ऑफ ई कॉमर्स के बारे में। सो फर्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है ग्लोबल रीच, यानी कि जो ई कॉमर्स होता है वो बिजनेसेस को अलो करता है कि जो बिजनेस हैं वो कस्टमर से ग्लोबली रीच कर सकते हैं बिना किसी जियोग्राफिकल बैरियर के। यानी कि पहले बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी ग्लोबली रीच करना क्योंकि एक जियोग्राफिकल बैरियर काफ़ी ज़्यादा आता था, बट अब इसने क्या करा है, ई कॉमर्स ने इसको एलिमिनेट कर दिया एंड कोई भी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कस्टमर से ग्लोबली रीच कर सकती है। साथ ही साथ जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म होते हैं वो कहीं ना कहीं बिजनेस को एक अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड करते हैं कि अगर उन्हें अपने कस्टमर बेस को एक्सपैंड करना है तो वो ई कॉमर्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर उन्हें न्यू मार्केट्स के अंदर अपॉर्चुनिटी ग्रैब करनी है तो उसके लिए भी वो ई कॉमर्स का यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड नेचर इज़ कन्वीनियंस, यानी कि जो ई कॉमर्स है वो काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंस प्रोवाइड करता है बिजनेस को भी, साथ ही साथ कस्टमर्स को भी। कस्टमर को कैसे करेगा कन्वीनियंस प्रोवाइड? कस्टमर जो है वो कभी भी अपने घर पे बैठे हुए या कभी भी किसी भी टाइम पर, रात के टाइम, दिन के टाइम, सुबह के टाइम, कभी भी वो क्या कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, ठीक है। कहीं से भी शॉपिंग कर सकते हैं बिना किसी फिजिकल स्टोर के। उन्हें कहीं पर भी विजिट करके जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो घर पे बैठे बैठे ईजिली एनी टाइम और एनीवेयर शॉपिंग कर सकते हैं। तो कस्टमर को कन्वीनियंस होगी। बिजनेस को कैसे हुए, बिजनेस जो है वो ईजिली ऑपरेट कर पाते हैं ट्वेंटी फोर बाई सेवन, यानी कि twenty four hours and seven days जो बिजनेस है वो ईजिली ऑपरेट कर पाते हैं ई कॉमर्स के ज़रिए। एंड बिजनेस को जो होता है वो एक क्लॉक एक्सेस मिल जाते हैं कि वो अपने प्रोडक्ट का भी हिसाब रख पाते हैं, सर्विसेज का भी हिसाब रख पाते हैं और साथ ही साथ प्रोडक्ट और सर्विसेज प्रोवाइड कर पाते हैं अपने कस्टमर्स को। Third nature can be wide variety, यानी कि जो ई कॉमर्स है वो कहीं ना कहीं वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स और सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जिसमें से कस्टमर जो है वो ईजिली चूज़ कर सकते हैं। उनके पास काफ़ी सारे अल्टरनेटिव्स होते हैं, काफ़ी सारे चॉइसेस होते हैं।
अब जो कस्टमर्स हैं उनके पास डिफरेंट ऑप्शंस है, तो वो क्या कर सकते हैं, ईजिली कंपेयर कर सकते हैं प्राइजेस को अलग अलग प्लेटफॉर्म को विजिट करने के बाद, रिव्यूज़ को रीड कर सकते हैं पर्टिकुलर जो भी उन्हें प्रोडक्ट पसंद आते हैं एंड उसी के बिहाफ पे जो कस्टमर है वो फाइनल डिसीजन ले सकते हैं। Fourth nature can be personalisation, यानी कि जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स होते हैं वो पर्सनलाइज शॉपिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हैं अपने कस्टमर्स को based on their choices and behaviour. अब इसके अंदर जो कस्टमर है वो अपनी रिकमेंडेशंस के अकॉर्डिंग कोई भी प्रोडक्ट को ले सकते हैं, ठीक है। जो, जो बिजनेस होते हैं वो टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, यानी कि उन्हें पता होता है कि उनकी कस्टमर की क्या प्रेफरेंस है, क्या चॉइस है, उसी के अकॉर्डिंग जो बिजनेस है वो अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करते हैं एंड टारगेट एडवर्टाइजमेंट देते हैं ताकि जो कस्टमर है वो उनसे प्रोडक्ट को परचेज कर सके एंड कस्टमर को भी कस्टमाइज्ड ऑफर्स मिलते हैं, ठीक है। नाउ अब हम देखते हैं क्या क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं ई कॉमर्स की। सो फर्स्ट एडवांटेज हो सकते हैं increase reach and market expansion, यानी कि जो ई कॉमर्स है वो बिजनेस को ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है कि जो बिजनेस है वो लार्ज ऑडियंस के साथ एक ही टाइम पर कनेक्ट कर सकते हैं, अपने कस्टमर बेस को वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपैंड कर सकते हैं beyond geographical boundaries. Second advantage can be cost efficiency, यानी कि अगर मान लेते हैं कि आपको कोई भी अपना स्टोर ओपन करना है तो आप जो स्टोर ओपन करोगे उसके लिए आपको फिजिकल जगह की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। एंड अगर आप कोई भी स्टोर को ओपन करते हो तो उसमें काफ़ी सारे खर्चे होते हैं, तो जो ई कॉमर्स होता है वो एलिमिनेट करता है किसी भी फिजिकल स्टोर की, यानी कि अगर आप ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के ज़रिए अपना कोई भी स्टोर को ऑन ओपन कर रहे हो ऑनलाइन तो आपको वहाँ पर कोई भी फिजिकल स्टोर की नीड ही नहीं पड़ती, जिससे जो आपकी कॉस्ट होती है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है, कम हो जाती है। आपको कोई भी वहाँ पे रेंट पे नहीं करना पड़ता, आपकी कोई भी मेंटेनेंस चार्जेस या फिर किसी पर्सन को एक्स वाई जेड पर्सन को स्टाफिंग करने के चार्जेस, हायरिंग करने के चार्जेस नहीं लगते। तो इससे क्या हो रही है, आपकी कॉस्ट कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा कम हो जा रही है, ठीक है, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के थ्रू। ई कॉमर्स साथ ही साथ बिजनेस को काफ़ी ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड करता है, यानी कि जो बिजनेस है वो स्ट्रीमलाइन ऑपरेशंस कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप हर एक ऑपरेशंस पे केयरफुली ध्यान दे सकते हैं, वो अपने काफ़ी सारे प्रोसेस को ई कॉमर्स के थ्रू ऑटोमेट कर सकते हैं, यानी कि ऑटोमेटिकली कर सकते हैं, जिससे जो उनकी कॉस्ट होगी वो सेव हो जाएगी एंड कॉस्ट रिडक्शन भी होगा। Third advantage can be improved customer experience, यानी कि ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का यूज़ करने से जो कस्टमर्स होते हैं, जो बिजनेस होते हैं, उन्हें कन्वीनियंस प्रोवाइड होती हैं। वो अपनी रिकमेंडेशंस के अकॉर्डिंग जो बिजनेस होते हैं वो रिकमेंड कर सकते हैं कि कस्टमर को कौन सा प्रोडक्ट चाहिए, उनकी उनके बिहेवियर को रीड करने के बाद, ठीक है, ईजिली नेविगेट कर सकते हैं कस्टमर को, और साथ ही साथ जो कस्टमर का शॉपिंग बिहेवियर होता है, शॉपिंग एक्सपीरियंस होता है, उसको इन्हांस कर सकते हैं कस्टमर के लिए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो कस्टमर का ओवरऑल एक्सपीरियंस हो रहा है रिकमेंडेशन देने का, ईजी नेविगेट करने का, यानी कि कस्टमर को अब कहाँ क्लिक करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, कहाँ पे उनके प्रोडक्ट उन्हें मिल सकते हैं, इन सबको डायरेक्शन प्रोवाइड कर सकता है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, ठीक है। साथ ही साथ जो कस्टमर का ओवरऑल एक्सपीरियंस होता है किसी भी चीज़ को प्रोडक्ट करने का, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा और स्मूथ हो जाता है। तो कहीं ना कहीं जो ई कॉमर्स होता है वो कस्टमर के लिए कस्टमर जो एक्सपीरियंस है उसे इम्प्रूव करता है।
Fourth advantage can be access to data and analytics, यानी कि जो ई कॉमर्स प्रोवाइडर्स होते हैं, जो भी ई कॉमर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं बिजनेस को, वो वैल्यूएबल कस्टमर डेटा प्रोवाइड करते हैं एंड एनालिटिक्स भी प्रोवाइड करते हैं। अब ये जो इन्फॉर्मेशन होती है इससे क्या होता है, कोई भी जो बिजनेस होता है वो कस्टमर बिहेवियर को समझ पाता है, ठीक है, कस्टमर की क्या चॉइस है, क्या प्रेफरेंस है उसको समझ पाते हैं, ट्रेंड को समझ पाता है। साथ ही साथ जो बिजनेस होते हैं वे उन्हीं के बिहाफ पे डेटा को लेकर उसे, उसे अच्छे तरीके से कलेक्ट कर कर उसे एनालाइज करने के बाद अपना कोई भी डिसीजन ले पाती है कंपनी कि किस तरीके से उन्हें ऑफर शो करना है, किस टाइप के कस्टमर को किस टाइप का ऑफर उन्हें शो करना चाहिए। यानी कि डेटा, जो कस्टमर का डेटा होता है उसमें ईजिली एक्सेस मिल जाती है। साथ ही साथ कंपनी क्या करती है, डेटा को एनालाइज कर पाती है ताकि वो कस्टमर की बिहेवियर और उनकी चॉइस को जान सकें। नाउ अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस ऑफ ई कॉमर्स के बारे में। सो पहली डिसएडवांटेज हो सकती है लैक ऑफ पर्सनल इंटरेक्शन, यानी कि जो ई कॉमर्स होता है उसमें पर्सनल टच की काफ़ी ज़्यादा कमी होती है, क्योंकि हमारा जो सारा काम है वो ऑनलाइन हो रहा है तो वहाँ पे कहीं भी पर्सनल टच आपको अवेलेबल नहीं होता। कस्टमर जो है वो अपने प्रोडक्ट को फील नहीं कर सकता, टच नहीं कर सकता, फेस टू फेस इसमें इंटरेक्शन नहीं होती क्योंकि फिजिकल स्टोर में आप जा नहीं रहे, आप सारे प्रोडक्ट को ऑनलाइन परचेज कर रहे हो, ठीक है। तो कुछ जो कस्टमर्स होते हैं उनका जो एक्सपीरियंस होता है फिजिकली एग्जामिन करने का प्रोडक्ट्स को, वो उन्हें नहीं मिल पाएगा ऑनलाइन, ठीक है। तो अगर कस्टमर चाहता है कि उन्हें फिजिकली अपने प्रोडक्ट को देखना है तो वहाँ पे कहीं ना कहीं कमी रह जाती है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के अंदर, क्योंकि जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म होते हैं वो पर्सनल इंटरेक्शन प्रोवाइड नहीं कर पाते। Second disadvantage can be security and privacy concerns, यानी कि जो ई कॉमर्स में जितनी भी ट्रांजैक्शन, जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं सेलिंग की, बाइंग की, उसके अंदर कहीं ना कहीं कस्टमर को अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर करनी होती है एंड अपनी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन भी शेयर करनी होती है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, कहीं पर ऐसे चांसेस होते हैं कि उनकी सिक्योरिटी, उनकी प्राइवेसी, यानी कि ऐसे चांसेस होते हैं कि कोई ऐसी कंपनी है जो कि फ्रॉड कर रही है, किसी ने ऐसी वेबसाइट बनाई जो कि लीगल वेबसाइट ही नहीं है, फ्रॉड वेबसाइट है, और किसी कस्टमर ने जाकर वहाँ पे परचेज़ कर दिया तो उसके साथ तो फ्रॉड हो जाएगा, तो जो भी उसकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होगी, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन होगी, वो हैक होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कस्टमर्स जो होते हैं वो कंसर्न होते हैं इस बात पर कि कहीं ना कहीं इनका जो डेटा है, जो उनकी सिक्योरिटी प्राइवेसी है, वो लीक हो सकती है एंड उसका मिसयूज़ करा जा सकता है। Third disadvantage can be dependence on technology, यानी कि जो ई कॉमर्स होते हैं वो हैवीली डिपेंड होता है टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर पे। जितनी अच्छी आप इंफ्रास्ट्रक्चर टेक्नोलॉजी को क्रिएट करोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा आपका ई कॉमर्स वर्क करेगा। अब आपको अगर ई कॉमर्स को वर्क करवाना है तो आपको स्टेबल इंटरनेट कनेक्शन की रिक्वायरमेंट होती ही होती है। अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा नहीं है तो आपकी जो ई कॉमर्स वेबसाइट या फिर जो भी चीज़ होगी वो वर्क नहीं कर पाएगी। इसके अंदर आपको सिक्योर पेमेंट गेटवेज लगाने ही लगाने पड़ेंगे, जहाँ से जो आपके कस्टमर है वो आपको पेमेंट करेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे कहीं ना कहीं टेक्निकल इश्यूज आने के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। सिस्टम फेलियर आने के चांसेस होते हैं। अगर आपके एंड से कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो कस्टमर को वो फेस करना पड़ता है, दैट इज़ टेक्निकल इश्यूज आ सकते हैं, ठीक है, जिससे जो कस्टमर का बाइंग प्रोसेस होगा, अगर कस्टमर वो प्रोडक्ट खरीदना चाह रहा है एंड वहाँ पर कोई भी टेक्निकल इशू आ रहा है या फिर उसकी पेमेंट नहीं हो पा रही, तो वहाँ पे क्या होगा, जो बाइंग प्रोसेस होगा वो रुक जाएगा, ठीक है। इससे जो कस्टमर की सेटिस्फेक्शन होगी उस पर इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि कस्टमर सेटिस्फाई ही नहीं हो पाएगा। कस्टमर ही सोचेगा कि यहाँ पर तो टेक्निकल ग्लिच ही आ रहा है, तो अगर मैं कुछ भी प्रोडक्ट खरीदूंगा तो खरीदूंगा तो वो कैसा होगा, यानी कि कस्टमर का कहीं ना कहीं जो सेटिस्फेक्शन लेवल होगा वो कम हो जाएगा। Disadvantage can be increased competition, यानी कि जो ई कॉमर्स है उसने काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ तो दी है बिजनेस को, साथ ही साथ उसने काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिशन को भी इंक्रीज़ कर दिया है मार्केट के अंदर। अभी कहीं ना कहीं जो छोटे-छोटे स्मॉल बिजनेसेस होते हैं उनके लिए काफ़ी बड़ा चैलेंज बन चुका है कि वो लार्ज बिजनेस से कैसे कॉम्पीट करेंगी एंड कैसे वो अपने ऑनलाइन रिटेलर्स जो भी उनके ऑनलाइन स्टोर्स है उसे अच्छे तरीके से स्टैब्लिश करेंगे, ताकि उनके पास भी कस्टमर का अच्छा खासा बेस प्रिपेयर हो। यानी कि उनके लिए एक चैलेंज होता है लार्जर जो बिजनेस है उनके साथ कॉम्पीट करने का उनके पास चैलेंज होता है, वो कैसे इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें, कैसे अपने कस्टमर बेस को मेंटेन और रिटेन करके रखें। Fifth disadvantage can be shipping and logistics. अब जो ई कॉमर्स होता है वो शिपिंग और डिलीवरी को भी इन्वॉल्व करता है, यानी कि इसमें जो कस्टमर होता है कोई भी प्रोडक्ट को परचेज करता है तो उसके अंदर शिपिंग एंड डिलीवरी भी लगती है, ठीक है। आपको प्रोडक्ट को शिप करना होता है, फिर उसके बाद आपको प्रोडक्ट को कस्टमर के दिए हुए एड्रेस पे डिलीवर करना होता है। तो यहाँ पे कंपनी के पास एक चैलेंज आता है अपने लॉजिस्टिक्स को मैनेज करने का, कि कंपनी को टाइमली डिलीवरी इंश्योर करनी पड़ती है, कंपनी को पैकिंग अच्छे तरीके से करनी पड़ती है ताकि जो उनका प्रोडक्ट है वो डैमेज ना हो जाए। साथ ही साथ कंपनी को इसका भी ध्यान रखना होता है कि उनकी टाइमली डिलीवरी हो प्रोडक्ट के बारे में, क्योंकि अगर वो टाइमली डिलीवरी करेंगे तो जो कस्टमर का सेटिस्फेक्शन लेवल होगा वो अच्छा बना रहेगा। अगर कंपनी डिले करती रहेगी डिलीवरी के अंदर तो कस्टमर फिर बाद में वापस से कंपनी से बाय नहीं करेगा, और करेगा भी तो बार बार सोचेगा कि मुझे बाय करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। फिर साथ ही साथ जो कंपनी होती है, कई बार ऐसा होता है कि जो कस्टमर होते हैं वो प्रोडक्ट लेने से मना कर देते हैं, तो यहाँ पे कंपनी को अपने रिटर्न्स को भी मैनेज करना आना चाहिए, किस तरीके से कंपनी अपने रिटर्न प्रोडक्ट्स को हैंडल करेगी, ठीक है। क्योंकि कई बार ये कॉम्प्लेक्स भी हो जाता है अगर ज़्यादा प्रोडक्ट्स रिटर्न आ रहे कंपनी के लिए, और कहीं ना कहीं जो कंपनी की कॉस्ट होती है वो तो लग चुकी है, डिलीवरी वगैरह कॉस्ट तो लग चुकी है, वो तो कंपनी को वापस मिलती नहीं है। कंपनी के लिए वो कहीं ना कहीं चैलेंज हो जाता है और कॉस्टली भी हो जाता है अपना बिजनेस।